हे गाइस वाच आप दिस शुवरी फ्रमीगाजस फॉर यू और इस वीडियो में आई ये चलिये देख लेते हैं कुछ लेटेस्ट ट्रेंडिंग टेक न्यूस जो की चल रहा है इंडिया में सबसे पहले दोस्व कल एक ऑफिशियल इवन में न्यू जली पे और नाइन लाइट रिलीस हुआ है इंडिया में हां दोस्व लॉंच हुआ है ओनर नाइन लाइट अड़ प्राइस अफ अब दोस्व इसका जो बिल क्वालिटी है वो भी मेटलिक बिल्ड है और पीछे भी एक ग्लास फिल आता है जिसके कारण यह बोला जा रहा है कि हो सकता है कि इसमें टस मैगनेट या फिर आपको फिंगर इंप्रेशन्स मैगनेट हो जाए यह बैक से लेकिन दोस्व इसका एजस जो है वो प्लास्टिक बिल्ड है और नाइन प्लाइबल होगा 3000 मिलियामपेर का बैटरी रहेगा फिंगर्पिन सेंसर पीछे रहेगा और बात करें सबसे खासियत की कैमेर की तो सामने और पीछे दोनों में ही दो-दोकर के कैमेरा है मतलब टोटल में चार कैमेरा है 13 मेगापिक्सल 2 मेगापिक्सल शूटर अब यह ले फ्लिपकार्ट और यह भी है दोस्तों कि हां मिड्रें सेग्मेंट में जैसे और ने पहले बोला था कि बाई 2019 वो लोग एक बहुत अच्छा जगा बना लेगा इंडिया में तो 2018 का शुरुआ तो वैसे बहुत ही अच्छा हुआ है यह प्राइस सेग्मेंट में और नाइन 7 लॉंच किया हुआ है हाँ दोस्तों जैसे अभी भी जितने सारे न्याना हैंसेथ लॉंच हुआ है 2018 में ट्रेंड था 18 इस्ट और इन ऐस्पेक्ट रिश्यों की लेकिन यह हैंसेट में नहीं है दोस्तों यही पता ने खास है यह फिन नेगटिव पॉइंट है क्योंकि एक लुकन फिल यह आ जाता है कि हाँ जो ट्रेंड है उसी ट्रेंड के साब से चलना चाहिए प्राइसिंग के साब से देखा जाए तो 12,990 रूपीस से शुरुआत है दो वैरियेंट में यह आएगा अब सैमसंग गालक्सी ऑन 7 प्राइम और दोस्तों यह भी एक्स्लूसिवल एमजन से आपको मिलेगा 3GB RAM variant 32GB internal memory का प्राइस 12,990 रूपीस और 4GB 64GB का कम्बिनेशन का वैरियेशन 14,990 रूपीस में मिलेगा दोस्तों और हाँ इसके साथ साथ कुछ कैश्पैक जियो मनी लांच ओफर्स ऐसा है गोल्ड और ब्लैक कालर में अविलेबल होगा on 7 प्राइ फूल एच्टी डिस्प्ले है TFT LCD का स्क्रीन या फिर डिस्प्ले रहेगा 16M कलर डेप्थ के साथ और इसके साथ साथ अपको सैमसंग Exynos 7870 का चिपसेट में लेगा Octa-Core का प्रोसेसर जिसका Clock Speed 1.6 KHz रहेगा और यह Android Nougat के उपर ही आएगा अभी के लिए लेकिन हाँ हो सकता है कि बहुत जल Oreo भी आ जाए इसमें सामने और पीछे दोनों में ही 13 Megapixel का कैमेरा रहेगा जिसका Focal Aperture F1.9 रहेगा Fingerprint sensors और बाकी सारे sensors भी embed किया हुआ रहेगा IR Blaster को छोड़ कर लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात यह है मेरा personal opinion है वैसे हाँ obviously brand value है Samsung का लेकिन trend के साब से अगर जाना था तो डिस्पले में सिर्फ TFT डिस्पले और उसके साथ साथ 5.5 inch का screen जमता नहीं है दोस्तों क्योंकि कि किसी price range में बाकी सारे companies अच्छा खासा trendy हैंसे इस ला रहा है लेकिन फिर भी अगर brand value के उपर आपका emphasis है तो यह sale आप available कर सकते हो Amazon से दोस्तों IPL of 2018 Indian Premier League जो कि एक बहुत बड़ा event होता है हर साल इस साल भी होगा स्टों starting from 3rd of April और दोस्तों यह भी बोला गया है Star Network से जो कि official broadcasting partner है IPL की कि इस साल आप hotstar में तो देख पाऊगे लेकिन उसके साथ साथ अगर आपके handset में gyroscope है और आपके पास wear headset है तो आप wear gear की use करके अपने phone से true hotstar IPL virtual reality में देख पाऊगे तो यह लगाने के बाद आप ऐसा feeling होगा कि आप within the game हो ऐसे है कि life action में आप बैठे वे हो और उस बीच आप game देख रहे हो ऐसे आप feelings आएगा और इसके साथ साथ commentary भी आप चूस कर पाऊगे आपने मन पसंद language में से और यह game का मुझा ले पाऊगे तो जैसे मैं बोल रहा था VR और AR virtual reality और augmented reality को पर बहुत सारा काम हो रहा है मेरे पास खुद भी ऐसे कुछ projects चल रहा है app development भी जो की VR और AR related से है तो हर एक sector में development आ रहा है इसको लेकर देखना परेगा दोस्तो 2018 एक बहुत बढ़ा साल है VR और AR को लेकर कितना advance होता है और क्या-क्या नया नया चीज आता है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो subscribe करना मत भूला मेरे चैनल को उसके बगल में जो notification का बहला है उसको भी on करकर रखना ता कि आपको notifications आये जब भी में नया वीडियो अपलोड करू मेरे चैनल पर तो ये वीडियो के लिए सिर्फ इतना है दोस्तों जितना हो सके इसको like कीजिए और share कीजिए सभी के साथ क्योंकि knowledge और information सभी के साथ ना चाहिए so that will be it guys bye for now